आइए अब हम जानते हैं कि शुद्ध जल का आयनन किस प्रकार से होता है तथा इसके आयनिक गुणनफल का मान क्या होता है। शुद्ध जल एक बहुत ही अच्छा विलायक है और यह अपने विशिष्ट गुण के कारण अम्ल तथा क्षारक दोनों की ही भांति कार्य कर सकता है। अम्ल क्षार की अवधारणा के समय हमने देखा कि जल जब अम्ल यानी कि HCl के साथ क्रिया करता है तब यह एक क्षारक की भांति व्यवहार करता है और अम्ल से प्रोटॉन ग्रहण करता है। दूसरी ओर जब यह एक क्षारक जैसे कि अमोनिया के साथ क्रिया करता है तो उस समय यह प्रोटॉन त्यागता है, प्रोटॉन देता है और एक अम्ल की भांति व्यवहार करता है। इस तरह से जल अम्ल और क्षारक दोनों की ही भांति व्यवहार कर सकता है। जब हम शुद्ध जल के आयनन की बात करते हैं तो यहाँ पर जब शुद्ध जल का आयनन होता है तो उस समय जल का एक अणु अम्ल की भांति व्यवहार करता है और प्रोटॉन त्यागता है, जबकि दूसरी ओर जल का दूसरा अणु क्षारक की भांति व्यवहार करता है और एक प्रोटॉन ग्रहण करता है। तो इस तरह से यहाँ पर जब हम जल का आयनन कर देखते हैं तो एक इस प्रकार की साम्यावस्था स्थापित हो जाती है। यहाँ पर जल का जो अणु अम्ल की भांति व्यवहार कर रहा है वह एक प्रोटॉन त्यागता है और उसके फलस्वरूप अपने संयुग्मी क्षार में परिवर्तित हो जाता है। दूसरी ओर जो जल का अणु क्षारक की भांति व्यवहार करता है वह एक प्रोटॉन ग्रहण करता है और प्रोटॉन ग्रहण करने के पश्चात हाइड्रोनियम आयन में परिवर्तित हो जाता है जो कि उसका संयुग्मी अम्ल है। इस साम्य, साम्य स्थिरांक या साम्य समीकरण के लिए जब हम वियोजन स्थिरांक K की गणना करते हैं तो उसके लिए हम इस प्रकार से लिखेंगे K is equal to hydronium ion की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन अपॉन वाटर जल की कंसंट्रेशन। अब हम जानते हैं कि जो शुद्ध जल है वो बहुत ही दुर्बल विद्युत अपघट्य होता है। हजारों जल के अणुओं में किसी एक जल के अणु का वियोजन होता है, इसलिए हम इस समीकरण से जल की सांद्रता को निरस्त कर सकते हैं और इस तरह से इसको हम स्थिरांक मान लेते हैं और इसे हम K के साथ जो वियोजन स्थिरांक है उसके साथ ले आते हैं। तो इस तरह से हमें जो इक्वेशन मिलेगा वो हो जाएगा K H two O की molar concentration is equal to hydronium ion की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयनों की कंसंट्रेशन। यहाँ पर जो वियोजन स्थिरांक के साथ जल को कांस्टेंट माना गया है और इसके लिए यहाँ पर हम एक नए स्थिरांक का उपयोग करते हैं। इस नए स्थिरांक को हम जल का आयनिक गुणनफल कहते हैं और इसे के डब्ल्यू से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर हम फिर से इस, इसे वियोजन स्थिरांक को इस प्रकार से लिख सकते हैं, के डब्ल्यू या जल के आयनिक गुणनफल को इस प्रकार से लिख सकते हैं, K W is equal to hydronium ion की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन।
अब हम यहाँ पर बता दें कि दो सौ अंठानवे केल्विन तापमान पर जब प्रायोगिक रूप से जल, शुद्ध जल में हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन ज्ञात की तो उसका मान 1.0 point zero into ten to the power minus seven mole per litre पाया गया। और हम जानते हैं कि शुद्ध जल में जितने सांद्रता हाइड्रोजन आयनों की H plus आयनों की होती है, उतनी ही सांद्रता हाइड्रोक्सिल आयनों की होती है। इसलिए यहाँ पर जो जल का आयनिक गुणनफल होगा वह हाइड्रोजन आयनों की कंसंट्रेशन इनटू ये बराबर हो जाएगी हाइड्रोक्सिल आयनों की कंसंट्रेशन के, और इस तरह से यहाँ पर दोनों का मान 1.0 point zero into ten to the power minus seven mole प्रति लीटर हो जाएगा। तो इस तरह से जब हम के डब्ल्यू लिखेंगे, क्योंकि के डब्ल्यू में हम हाइड्रोजन आयनों की कंसंट्रेशन और हाइड्रोक्सिल आयनों की कंसंट्रेशन का गुणा करते हैं, इसलिए यहाँ पर के डब्ल्यू का मान 1.0 point zero into ten to the power minus seven का होल स्क्वायर हो जाएगा। और इस तरह से जल के आयनिक गुणनफल का मान हमें जो प्राप्त होगा वह होगा 1.0 point zero into ten to the power minus fourteen mole per litre का स्क्वायर। तो इस तरह से हम शुद्ध जल का आयनिक गुणनफल प्राप्त कर लेते हैं। अभी तक हमने जल के आयनन स्थिरांक के विषय में जाना। हमने देखा कि जल का आयनिक गुणनफल के डब्ल्यू ये बराबर होता है one into ten to the power minus fourteen mole per litre का होल स्क्वायर। अब यहाँ पर हम देखें कि जो के डब्ल्यू है एक साम्यावस्था स्थिरांक है और साम्यावस्था स्थिरांक का मान तापमान पर निर्भर करता है। जैसे जैसे तापमान बढ़ता है के डब्ल्यू की वैल्यू बढ़ती है। ऐसा इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो आयनों की वियोजन की मात्रा है वो बढ़ जाती है, यानी कि अल्फा का वैल्यू बढ़ जाती है। आइए अब हम जानते हैं कि निश्चित तापमान यानी कि 25 डिग्री सेंटीग्रेड या 298 केल्विन पर के डब्ल्यू की वैल्यू क्या होगी। के इसके लिए हमें पता होनी चाहिए कि जो अवयोजित जल यानी कि जो शुद्ध जल है, आणविक जल है, उसकी मोलरता कितनी होगी, और साथ ही साथ जो वियोजित जल होगा यानी कि जिसमें हाइड्रोजन आयन और हाइड्रोक्सिल आयन होंगे उसमें उनका उनकी मोलर सांद्रता कितनी होगी। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि जल की मोलरता कितनी होती है। यहाँ पर हम जानते हैं कि जो जल का घनत्व है, जो शुद्ध जल का घनत्व होता है वह होता है 1000 ग्राम पर लीटर, या हम ये भी लिख सकते हैं कि 1 ग्राम पर मिलीलीटर। और साथ ही साथ जो जल का मोलर द्रव्यमान होता है वह होता है 18.0 ग्राम। ये वैल्यू तो हमें पता है। अब हम इसकी सहायता से ज्ञात करेंगे जल की मोलरता। तो सबसे पहले हम मोलों की संख्या निकालते हैं। तो मोलों की संख्या यहाँ पर हम जानते हैं कि जो द्रव्यमान होगा वो हो जाएगा 1000 ग्राम और इसका डिवाइडेड बाय हो जाएगा मोलर मास। यहाँ पर कैलकुलेट करने पर जो हमें वैल्यू आएगी या मोलों की संख्या मिलती है वो हो जाती है 55.56 ये मोल है और इस तरह से चूँकि हमें मोलों की संख्या पता हो गई है तो इतने मोल जितने एक लीटर विलयन में उपस्थित होंगे उसके आधार पर हम इसकी मोलरता निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर यहाँ जो मोलों की संख्या है वह 56.56 है और लीटर में आयतन जो होगा वो एक लीटर होगा और इसलिए यहाँ पर जो मोलरता आएगी वह भी आ जाएगी 55.56। तो यहाँ पर जो शुद्ध जल की मोलरता है, जो आणविक जल है, उसकी मोलरता होती है 56.56 और ये जो मोलरता है वो होती है 296 केल्विन तापमान पर। और हम जानते हैं कि जो वियोजित जल होता है, जब जल का वियोजन होता है तो ये H पॉजिटिव आयन और OH नेगेटिव आयन देता है। तो यहाँ पर जो मान लीजिए हम केवल H पॉजिटिव आयन की बात करें तो यहाँ पर इसकी जो मोलर सांद्रता होती है वो प्रैक्टिकली जो प्रायोगिक रूप से निकाली गई है वह होती है ten to the power minus seven. और क्योंकि हम जानते हैं कि जो जल में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता और हाइड्रोक्सिल आयनों की सांद्रता दोनों का जो गुणनफल होता है वह होता है ten to the power minus fourteen mole per litre. तो इस तरह से यहाँ पर हम जब एक तरफ लेते हैं जल का जो वियोजन होगा तो शुद्ध जल की मोलर सांद्रता और यहाँ पर रिवर्सिबल वियोजित जल की मोलर सांद्रता, तो शुद्ध जल की मोलर सांद्रता हमारे पास है 55.56 मोल पर लीटर, जबकि जो वियोजित जल जैसे कि इसमें उपस्थित है हाइड्रोजन आयन, इनकी जो सांद्रता होगी वह होगी ten to the power minus seven mole per litre. अब इस तरह से यहाँ पर जब हम के डब्ल्यू निकालेंगे, यानी कि इन दोनों सांद्रताओं का जब हम अनुपात निकालते हैं तो यहाँ पर हमें प्राप्त होगा K W is equal to ten to the power minus seven divided by हो जाएगा fifty five point five six. और इस तरह से जब हम इसकी कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू हमें मिलती है वह है one point eight into ten to the power minus nine. तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि के डब्ल्यू यानी कि जल के जो साम्यावस्था स्थिरांक है उसका मान काफ़ी कम 1.8 point eight into ten to the power minus nine आ रहा है। और हमने जो साम्यावस्था का जब अध्ययन हम कर रहे थे, केसी के साम्यावस्था स्थिरांक के वैल्यू का जब हम अध्ययन कर रहे थे तो हमने देखा था कि जब साम्यावस्था स्थिरांक की value ten to the power minus three या उससे कम होती है तो जो अभिक्रिया की दिशा है वह अभिकारकों की तरफ यानी कि बैकवर्ड दिशा में चलती है। तो इसीलिए चूंकि यहाँ पर जल के आयनिक स्थिरांक या साम्यावस्था स्थिरांक की वैल्यू काफ़ी कम होती है और इसीलिए यहाँ पर जो अभिक्रिया है वह उत्पाद की ओर न जाकर अभिकारकों की ओर रहती है, यानी कि अवियोजित जल H2O की तरफ यह निर्देशित होती है। और यही वजह है कि 298 केल्विन पर या 25 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर जो जल है वह अव, लगभग अवयोजित रहता है या उसकी बहुत ही कम मात्रा वियोजित होती है और इसीलिए जल जो है एक दुर्बल विद्युत अपघट्य होता है। अब यहाँ पर हम एक बात और कह दें कि आ, किसी भी विलयन में जो भी विलयन होता है, चूँकि जल में H plus ion और हाइड्रोक्सिल आयन दोनों ही उपस्थित होते हैं और इसका वियोजन बहुत ही कम होता है। लेकिन यदि इसमें हम कोई अम्ल मिला देते हैं तो वहाँ पर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ जाती है। दूसरी ओर यदि हम इसमें कोई क्षार मिला देते हैं, बेस मिला देते हैं, तो यहाँ पर हाइड्रोक्सिल आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है। यहाँ पर किसी भी, हम कह सकते हैं कि किसी भी इलेक्ट्रोलाइट के जब हम जलीय विलयन बनाते हैं तो उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के आधार पर हम ये नहीं कह सकते कि विलयन अम्लीय होगा, या फिर उसमें यदि हाइड्रोक्सिल आयन उपस्थित है तो हम ये भी नहीं कह सकते कि वह क्षारीय होगा, क्योंकि किसी भी इलेक्ट्रोलाइट के जलीय विलयन में हाइड्रोक्सिल आयन एवं हाइड्रोजन आयन दोनों ही उपस्थित होते हैं। यदि हमें उस विलयन की अम्लीयता या क्षारीयता का पता करना है तो हमें उसमें उपस्थित हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता और हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता के सापेक्षिक मान को पता करना होता है। यदि विलयन में हाइड्रोजन, हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता अधिक होती है हाइड्रोक्सिल आयन की तुलना में, उस स्थिति में वह विलयन अम्लीय हो जाता है। दूसरी ओर यदि हाइड्रोनियम आयन के सापेक्ष यदि हाइड्रोक्सिल आयनों की सांद्रता अधिक हो जाती है तो वह विलयन क्षारीय होता है। इसी तरह से यदि हाइड्रोनियम आयन और हाइड्रोक्सिल आयन दोनों की सांद्रता लगभग बराबर हो जाती है, उस स्थिति में विलयन उदासीन हो जाता है। तो यहाँ पर किसी भी इलेक्ट्रोलाइट विद्युत अपघट्य के जलीय विलयन की अम्लता या क्षारकता हमें उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता या हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता के आधार पर ही हम बता सकते हैं। किसी भी इलेक्ट्रोलाइट में उपस्थित हाइड्रोनियम आयन या हाइड्रोजन आयन की मोलर सांद्रता को अभिव्यक्त करने के लिए सोरेनसन नामक वैज्ञानिक ने एक स्केल दिया, जिसे कहा जाता है पीएच स्केल। सोरेनसन के अनुसार किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोनियम आयन की मोलर सांद्रता को एक लघुगणकीय स्केल के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है, जिसे पीएच स्केल कहते हैं।
जो पीएच स्केल है उसको उन्होंने सूत्र के रूप में प्रतिपादित किया। उनके अनुसार किसी भी विलयन का पीएच उस विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयनों की सक्रियता के समानुपाती होता है और इसके लिए उन्होंने एक सूत्र दिया जिसे हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, pH is equal to minus log A H plus. यहाँ पर जो A है, ए एच प्लस के द्वारा जो प्रदर्शित हो रहा है वह हाइड्रोजन आयन की सक्रियता को दर्शाता है। अब हम यहाँ पर बता दें कि ये जो हाइड्रोजन आयन की सक्रियता है यह सांद्र विलयनों के लिए है। जब विलयन काफ़ी तनु हो जाता है, यानी कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता काफ़ी कम हो जाती है, उस स्थिति में हम हाइड्रोजन आयन की सक्रियता यानी कि ए एच प्लस को हाइड्रोजन आयन के मोलर सांद्रण के रूप में भी प्रदर्शित कर सकते हैं। और इस स्थिति में जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होंगे या जो तनु विलयन होंगे, उस स्थिति में उनके लिए हम जो पीएच स्केल है या उसे इस प्रकार से लिख सकते हैं, pH equal to minus log H plus की कंसंट्रेशन या हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन, हाइड्रोजन आयन की मोलर कंसंट्रेशन, इसके रूप में हम प्रदर्शित कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम यहाँ पर देखें कि ये जो पीएच है, पीएच का मतलब है पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन आयन। यहाँ पर जो पोटेंशियल है उसके लिए हम यहाँ पर लिख रहे हैं माइनस लॉग। यदि हम इस पूरे इक्वेशन को या पीएच स्केल को परिभाषित रूप में लिखें तो हम इसे इस प्रकार से लिखेंगे, किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन के या H plus आयनों के सांद्रण अर्थात H plus आयनों के H plus concentration of H plus के ऋणात्मक लघु गुणक को उस विलयन का पीएच मान कहते हैं। यहाँ पर यदि हम पीएच की जगह पीओएच लिखें तो यहाँ पर पीओएच हो जाएगा minus log concentration of OH minus ion. यदि हम यहाँ पर लिखते हैं PKW तो इसका मतलब होगा potence of concentration of KW, यानी कि पोटेंस की जगह पर हम लिखेंगे माइनस लॉग और कंसंट्रेशन ऑफ KW। इसी तरह से यदि हम पी के ए लिखते हैं तो इसका मतलब हो जाएगा माइनस लॉग के ए के। यदि हम यहाँ पर पी के बी लिखते हैं तो इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पर ये बराबर हो जाएगा माइनस लॉग के बी के। तो इस तरह से हम किसी भी विलयन के लिए पीएच मान की गणना कर सकते हैं। पुनः हम इक्वेशन पर आते हैं। यहाँ पर हमारे पास जो इक्वेशन है दुर्बल अम्ल के लिए या ऐसे तनु विलयन के लिए जिसमें कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता काफ़ी कम होती है, उसके लिए pH is equal to होगा माइनस लॉग एच प्लस। हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं, यदि हम लॉग के सामने जो माइनस है उसको हटा दें तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं pH is equal to log one by H plus, concentration of H plus. तो यहाँ पर या फिर हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं, यदि हम हाइड्रोजन आयन की सांद्रता ले लें तो concentration of H plus is equal to हो जाएगा लॉग वन बाई पीएच, इस तरह से भी हम लिख सकते हैं। या हम इसे इस तरह से भी लिख सकते हैं, concentration of H plus ion is equal to log की पावर माइनस पी एच। और हमने बताया कि यहाँ पर जो H plus है वहाँ पर जो लॉग है वह 10 के आधार पर लघुगुणक के बराबर है, तो इसलिए हम यहाँ पर यह भी लिख सकते हैं concentration of H plus is equal to ten to the power minus P H. इसका मतलब ये हुआ कि जब हम किस, किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोनियम आयन या हाइड्रोजन आयन की सांद्रता को व्यक्त करने के लिए 10 के आधार पर जो भी ऋणात्मक घात लगाते हैं उसके संख्यात्मक मान को ही हम पीएच कहते हैं। जैसे कि यदि हम यहाँ पर ले लें H plus concentration of hydronium ion is equal to ten to the power zero, तो यहाँ पर हमने हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन को अभिव्यक्त करने के लिए 10 के ऊपर शून्य घात लगाया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि उस विलयन का पीएच शून्य होगा। इसी तरह से यदि यहाँ पर हम H plus की कंसंट्रेशन को व्यक्त करने के लिए 10 के आधार पर घात लगाते हैं माइनस वन, तो वहाँ पर क्योंकि हमने 10 के ऊपर माइनस वन घात लगाया है तो उसका संख्यात्मक मान यानी कि एक, यही उस विलयन का पीएच होगा। इसी तरह से यदि हम यहाँ पर ले रहे हैं हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन को अभिव्यक्त कर रहे हैं is equal to ten to the power minus two से, तो इसका जो पीएच वैल्यू हो जाएगी वो टू हो जाएगी। यदि हम H plus की कंसंट्रेशन को अभिव्यक्त कर रहे हैं ten to the power minus five से, यानी कि उस विलयन की पीएच फाइव हो जाएगी। इसी तरह से यहाँ पर हम कंसंट्रेशन को यदि ten to the power minus fourteen से अभिव्यक्त करते हैं तो उस विलयन की पीएच हो जाएगी 14। तो इस आधार पर हम कंसंट्रेशन, हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन और उसके पीएच को आपस में रिलेट कर सकते हैं। और इसी को यहाँ पर जो कि जो सामान्य इलेक्ट्रोलाइट का विलयन होता है उसमें जो हम रेंज रखते हैं पीएच की, वो शून्य से लेकर 14 तक की होती है। इसके अलावा भी पीएच मान हो सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पर शून्य से लेकर 14 पीएच मान को देखते हैं। तो यहाँ पर हम स्केल देख रहे हैं, तो जो पीएच स्केल है उसको दोनों प्रकार से अभिव्यक्त किया जा सकता है।
अब हम जानते हैं कि जो शुद्ध जल होता है उसकी 298 केल्विन तापमान पर उसमें हाइड्रोजन आयन की सांद्रता यानी कि concentration of H plus is equal to होता है 10 to the power minus seven mole per litre, यानी कि यहाँ पर उसका पीएच मान हुआ सेवन। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जो पीएच सेवन होगा उस समय जो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन यानी 10 to the power minus seven होगी, वह स्थिति उदासीन अवस्था को दर्शाती है। तो इस तरह से हम स्केल यहाँ पर इसको लिख सकते हैं कि जो ten to the power minus seven hydrogen ion की सांद्रता की दृष्टि से यदि हम देखें तो यहाँ पर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता जब ten to the power minus seven होगी उस स्थिति में यह उदासीन स्थिति को दर्शाती है, या यहाँ पर जो पीएच वैल्यू सेवन है वह इसकी उदासीन स्थिति को दर्शाती है। जैसे जैसे यहाँ पर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ती चली जाएगी, यानी कि जो हाइड्रोजन आयन की सांद्रता की value ten to the power minus seven से यहाँ पर बढ़ते बढ़ते ये शून्य तक चली जाएगी, तो उस समय उस समय हम कहेंगे कि यहाँ पर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ रही है, यानी कि इस स्थिति में यहाँ पर अम्लता बढ़ रही है या अम्ल की प्रबलता में वृद्धि हो रही है। दूसरी ओर यदि हम ten to the power minus seven के बाद यहाँ पर देखिए कि जैसे जैसे हाइड्रोजन आयन की सांद्रता कम होती जाएगी, यानी कि जो हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन की वैल्यू है वह ten to the power minus seven से कम होते होते ten to the power minus fourteen तक चली जाएगी, तो उस स्थिति में हम देखेंगे कि यहाँ पर चूँकि हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता कम होती जा रही है, इसलिए इस दिशा में जो विलयन है उसकी क्षारकता में वृद्धि होती जाएगी या क्षारीय गुण की प्रबलता बढ़ती जाएगी। तो इस तरह से हमारे पास जो स्केल तैयार होता है वह दर्शाता है कि जो पीएच सेवन है वह उदासीन स्थिति को दर्शाता है, जबकि जो पीएच शून्य से लेकर सात तक है उसके पहले वाले जो पीएच रेंज है वह अम्लीय प्रवृत्ति को दर्शाते हैं, जबकि सात के बाद ये सेवन पॉइंट वन से लेकर पीएच वैल्यू फोर्टीन तक की जो रेंज है वह क्षारीयता को दर्शाती है। तो इसके आधार पर हम सोरेनसन के पीएच स्केल के आधार पर किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता की गणना करके हम उस विलयन के पीएच मान को ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर एक बार हम जल के आयनिक गुणनफल पर फिर से ध्यान देते हैं। हम जानते हैं कि 298 केल्विन पर जो जल का आयनिक गुणनफल यानी कि Kw का बराबर ये होता है हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन, और इसकी जो वैल्यू आती है वो होती है ten to the power minus fourteen. अब इस दोनों, इस इक्वेशन में दोनों ओर, यानी दोनों ओर यदि हम ऋणात्मक लघुगुणक लेते हैं तो यहाँ पर हमारे पास प्राप्त हो जाएगा जो के डब्ल्यू है वहाँ पर हो जाएगा minus log K W is equal to, दूसरी तरफ हो जाएगा माइनस लॉग हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन, और इनका जो टोटल वैल्यू होगा वो हो जाएगा minus log ten to the power minus fourteen के। पुनः इक्वेशन को हम आगे बढ़ाते हैं तो यहाँ पर हो जाएगा minus log K W is equal to, यदि हम अलग अलग कर लें तो यहाँ पर हो जाएगा माइनस लॉग हाइड्रोनियम आयन की concentration minus log hydroxyl ion की कंसंट्रेशन, और ये बराबर हो जाएगी minus log ten to the power minus fourteen के। अब चूंकि हम जानते हैं कि जो माइनस लॉग है वो पोटेंस ऑफ के डब्ल्यू को दर्शाता है, तो यहाँ पर हम माइनस लॉग की जगह पर पी पुट कर सकते हैं और इस तरह से यहाँ पर हम लिखेंगे जो माइनस लॉग के डब्ल्यू है उसकी जगह पर हम लिखेंगे P K W is equal to, यहाँ पर जो माइनस लॉग हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन है वहाँ पर हम लिख सकते हैं पी एच प्लस यहाँ पर जो हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन है माइनस लॉग हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन को दर्शाता है, वहाँ पर हम उसकी जगह पर लिख सकते हैं पी ओ एच। और यहाँ पर चूंकि इनका मान जो हो जाएगा वो P K W is equal to P H is equal to P O H और ये is equal to बराबर हो जाएगा 14 के। तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो पी के डब्ल्यू है इसकी वैल्यू किसी भी विलयन के लिए बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण होती है। यदि हमें पी के डब्ल्यू का मान पता हो तो हम उस विलयन के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि जो के डब्ल्यू का मान है यह ताप के साथ परिवर्तित होता है। के डब्ल्यू क्योंकि एक साम्यावस्था स्थिरांक है तो के डब्ल्यू का मान ताप के साथ परिवर्तित होता है, लेकिन यहाँ पर जो पीएच के मान होते हैं वो ताप से बहुत ज़्यादा प्रभावित नहीं होते और यही कारण है कि यहाँ पर पी के डब्ल्यू की जो वैल्यू होती है वो काफ़ी उपयोगी होती है। तो इस तरह से सोरेनसन के पीएच स्केल के आधार पर हम किसी भी विलयन की यदि अब हमें उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता पता हो तो हम उसकी सहायता से उसके पीएच की गणना कर सकते हैं। और हम जानते हैं कि जो पीएच वैल्यू है वो काफ़ी महत्वपूर्ण होती है जैविक दृष्टि से भी और औद्योगिक दृष्टि से भी। पौधों की में होने वाली विभिन्न जो चयापचयी क्रियाएं हैं या जो मनुष्य के शरीर में होने वाली जो चयापचयी क्रियाएं हैं ये सभी एक निश्चित पीएच पर ही होती हैं। इसी तरह से बहुत ही सारी जो रासायनिक अभिक्रियाएं हैं जिनका उपयोग औद्योगिक प्रक्रमों में होता है वो भी एक निश्चित पीएच पर ही कार्य करती हैं। तो इसीलिए हमें कई बार जो विलयन है उसके पीएच का मापन करने की आवश्यकता होती है।
प्रयोगशाला में हम जब पीएच का मापन करते हैं तो उसके लिए हम पीएच पेपर का उपयोग करते हैं, जो कि भिन्न-भिन्न हाइड्रोजन आयन की सांद्रता में भिन्न-भिन्न रंगों को प्रदर्शित करके पीएच के बारे में हमें जानकारी देते हैं। साथ ही साथ यदि भिन्न-भिन्न हाइड्रोजन आयन की सांद्रता वाले हमारे पास विलयन है तो उनका पीएच की गणना करके हम उनकी तुलनात्मक अम्लता या क्षारीयता का पता लगा सकते हैं। आजकल फोर स्ट्रिप्स वाले, चार पट्टी वाले पीएच पेपर भी आते हैं, जो कि एक ही हाइड्रोजन आयन सांद्रता पर भिन्न-भिन्न रंग देते हैं। इसके आधार पर जो पीएच मान ज्ञात होता है उसकी यथार्थता लगभग शून्य दशमलव शून्य पाँच के आसपास होती है। लेकिन यदि और भी अधिक यथार्थ एक्यूरेट पीएच का मापन करना होता है तो उसके लिए पीएच मीटर का उपयोग किया जाता है। आजकल बहुत ही एडवांस और छोटे-छोटे पेन के आकार आकृति के भी पीएच मीटर उपलब्ध हैं, जो कि काफ़ी यथार्थता के साथ, एक्यूरेसी के साथ लगभग शून्य दशमलव शून्य शून्य एक की यथार्थता के साथ किसी भी विलयन के पीएच का मापन कर पाते हैं। इसके अलावा ये जो पीएच एक्सप्रेशन है, यानी कि जो पीएच का सूत्र है, इसमें भी यदि हमें किसी भी विलयन में उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता पता हो तो हम उसकी सहायता से उस विलयन के पीएच की गणना कर सकते हैं। तो चलिए इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। हमारे पास यहाँ पर एक उदाहरण है जिसमें दिया गया है कि एक पेय पदार्थ, इसके नमूने में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता three point eight into ten to the power minus three molar यानी कि मोल प्रति लीटर है। अब इस विलयन के पीएच की गणना हमें करनी है। तो हम जानते हैं कि जो पीएच एक्सप्रेशन है उसके लिए जो सूत्र है वो हम लिखते हैं pH is equal to minus log concentration of H plus ion. अब यहाँ पर चूंकि हमें concentration of H plus ion दी गई है तो हम इस वैल्यू को यहाँ पर रखेंगे, तो यहाँ पर हमें हो जाएगा pH is equal to minus log, यहाँ पर कंसंट्रेशन की जगह पर हम लिख सकते हैं ये हो जाएगा three point eight into ten to the power minus three. अब यहाँ पर दोनों ओर, चूंकि यहाँ पर जो वैल्यू है वो three point eight into ten to power minus three है, इसे हम इस तरह से और तोड़कर या अलग-अलग करके भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे लिखेंगे pH is equal to minus log three point eight, इसे हमने अलग कर लिया है, plus log ten to the power minus three. तो इस तरह से यहाँ पर हम इसके अलग कर लेते हैं। अब यहाँ पर जो हमारे पास वैल्यू मिल रही है उसमें हम लॉग माइनस लॉग 3.8, तो यहाँ पर जो लॉग की वैल्यू है ये हम यहाँ पर पता करेंगे और ये जो वैल्यू आती है वो होती है 0.58। तो ये वैल्यू हम यहाँ पर रख देते हैं। इसी तरह से जो log 10 to the power minus three है तो ये कन्वर्ट होकर यहाँ पर हमें मिल जाएगी वैल्यू माइनस थ्री पॉइंट ज़ीरो। तो यहाँ पर दोनों वैल्यू हमें मिल गई है। अब इसके बाद हम यहाँ पर फिर से इसे आगे कैलकुलेट करते हैं तो ये हो जाएगा pH is equal to minus, क्योंकि हमने दोनों को माइनस किया है, प्लस और माइनस माइनस हो जाएंगे और माइनस करने पर हमें जो वैल्यू मिलेगी वो होगी माइनस टू पॉइंट फोर टू। यहाँ पर देखिए ब्रैकेट के बाहर भी माइनस है और ब्रैकेट के अंदर भी माइनस है, तो pH is equal to minus concentration, यहाँ पर जो ब्रैकेट के अंदर फिर से माइनस टू पॉइंट फोर टू। यहाँ पर जो पीएच वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी, यहाँ पर माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे और यहाँ पर जो वैल्यू मिलेगी वो हमें मिलेगी वो होगी pH is equal to two point four two. अब पीएच वैल्यू 2.42 ये दर्शाता है कि जो विलयन होगा वह एसिडिक होगा, अम्लीय प्रवृत्ति का होगा। तो इस तरह से यहाँ पर हम जो लॉग की वैल्यू, लॉग की वैल्यू पता होनी हमें काफ़ी ज़रूरी है। तो आइए यहाँ पर हम कुछ मुख्य लॉग वैल्यूज़ को पता करते हैं जो कि न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए बहुत ही आवश्यक होती हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि इसी तरह से बहुत सारे जो दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले पदार्थ होते हैं उनकी पीएच वैल्यू भी इसी तरह से कैलकुलेट की जाती है। इसे प्रायोगिक तौर पर भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आइए कुछ दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले पदार्थों की पीएच वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं।